हे गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन, कैसे हो आप सभी? आई होप कि आप अच्छे से पढ़ रहे होंगे और एग्जाम का बिल्कुल भी प्रेशर नहीं लेना है, फ्री माइंड से, रिलैक्स माइंड से आपको पढ़ाई करना है। आज एक फैंटास्टिक सी पोएम लाया हूँ, बड़ी फनी सी पोएम है जिसका नाम है the tale of Custard the Dragon. चलो मैं नाम दिखा देता हूँ, आपको दिख नहीं रहा होगा, ये देखिए, now it's visible, right? अच्छे से देख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऑगन नैश के द्वारा लिखा गया है। किसने लिखा है पोएम को? ऑगन नैश। स्पेलिंग बड़ी टेढ़ी सी है, देखिए O G D E N N A S H. तो हो सकता है कि आपका वन मार्क का क्वेश्चन आ जाए who is the poet of the poem the tale of Custard the Dragon, कि tale of Custard the Dragon poem का पोएट कौन है। तो आप ये आंसर आराम से देख सकते हैं, ठीक। चलो अब चलते हैं इसके स्टेंजा पे, और फिर मैं स्टेंजा के बाद में आपको एक्सप्लेनेशन दूंगा and then after I will tell you the literary devices used in the poem, ठीक। ये success dot C D S की वेबसाइट से मैंने लिया है, तो वहाँ से आप भी अपने पीसी पर देख सकते हैं अगर आपको कुछ कुछ कंफ्यूजन हो तो, क्योंकि मेरे पास एनसीईआरटी का डाउनलोड नहीं हो रहा था तो मैं यहीं से ले लिया, ठीक है। देखिए, Belinda lived in a little white house with a little black kitten and a little grey mouse and a little yellow dog and a little red wagon and a really trulio little pet dragon, ठीक है। यानी कि जो आपके पोएम है उसका प्रोटैगनिस्ट, जैसा कि मैंने प्रीवियस वीडियो में भी बताया हुआ था कि प्रोटैगनिस्ट कौन होता है किसी भी स्टोरी का, किसी पोएम का या फिर किसी नोवेल का जो मेन कैरेक्टर होता है ना, उसे हम क्या कहते हैं? प्रोटैगनिस्ट कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रोटैगनिस्ट कहते हैं। क्लियर हो गई बात? तो देखिए <clears throat> यहाँ पर हम देखते हैं कि Belinda lived in a little white house. Belinda रहा करती थी एक छोटे से व्हाइट कलर के हाउस में। अच्छा, विद उसके साथ में कौन कौन थे? You know there are so many people who love pets, जिनको पेट पसंद है, तो ऐसे बेलिंडा को पसंद थे। With a little black kitten, यानी उसके साथ में क्या था, एक छोटा सा तो किटन था। किटन आप जानते हैं, बेबी कैट होता है। क्या होता है? बेबी कैट। बता देता हूं लिख के, क्या है किटन? बेबी कैट है। क्लियर, बेबी का बच्चा है। And a little grey mouse, और ग्रे कलर का क्या था? माउस था। माउस होता है रैट। क्या होता है? Rat. And a little yellow dog, little yellow dog समझ ही आ रहा होगा आपको। And a little red wagon, और एक छोटी सी क्या थी? वैगन थी उसके पास। And a really trulio little pet dragon, और उसके पास में क्या था? एक ड्रैगन भी था। किसके पास में? बेलिंडा के पास में, ठीक है। यानी कि in this stanza the poet introduced Belinda a little girl, यानी बेलिंडा एक छोटी सी लड़की है, who lives in a little white house with her pets. जो मैंने बता ही दिया था कि अपने पेट्स के साथ में वो व्हाइट कलर के एक छोटे से घर में रहती है। कौन रहती है? बेलिंडा। क्लियर होगी बात यहाँ तक? I hope कि कोई कंफ्यूजन नहीं होगा।
Belinda has a little black kitten, बता ही दिया था कि बेबी कैट है ब्लैक कलर का, ये रहा आपका। और क्या क्या है, लिटिल ग्रे माउस है उसके पास में, लिटिल येलो डॉग है एंड लिटिल रेड वैगन है। क्या है, लिटिल रेड वैगन है and real and true dragon. ये जो रिलियो लिखा हुआ है ना, ये रियल के सेंस में है, इसका मतलब क्या है, रियल, एंड ट्रूलियो क्या है, ड्रैगन है। ये पेट्स हैं उसके, किसके, बेलिंडा के। क्लियर हुई बात? यहाँ पर समझ सकते हैं word meaning wagon, a vehicle used for transporting goods और अनदर स्पेसिफाइड पर्पज, यानी कि एक व्हीकल होता है छोटा सा, गाड़ी कह सकते हैं हम इसको, ठीक। चलो आगे चलते हैं, इनकी भी एक्सप्लेनेशन चाहो तो देख सकते हैं। The poet says that once there was a little girl named Belinda. एक बार की बात, एक लड़की हुआ करती थी, इसका नाम क्या था, बेलिंडा था। She lived in a little white house. वो कहाँ रहती थी, लिटिल व्हाइट हाउस में रहती थी। She lived with some creatures, यानी क्रीचर्स के आप पेट लिख सकते हैं। Who were her pets, उसके पेट थे। They were a black kitten, a grey mouse, a yellow dog, a little red wagon and a creature that the poet says was really a really and truly a dragon. ठीक है, जिसको वो क्या कहती है, ड्रैगन कहती है। अब इसके अंदर जो लिटरेरी डिवाइस है ना वो देखते हैं। देखिए पहले तो रैम स्कीम की ही बात कर लेते हैं। तो रैम स्कीम आपकी है A A B B, house mouse में आ रही है, किस में आ रही है, हाउस माउस में आ रही है, और वैगन और ड्रैगन में आ रही है। यानी हाउस और माउस की क्या हो गई, ए ए हो गई, और माउस और, आ, सॉरी, वैगन और ड्रैगन की क्या हो गई, बी बी हो गई। तो इस तरीके से ऑक्सीमोरॉन देखिए, use of two words with opposite meaning, pet dragon, यानी पेट भी है ड्रैगन भी है, तो ऑक्सीमोरॉन हो गया। एनाफोरा, एनाफोरा किसी भी वर्ड का बार बार जब आगे यूज कर देते हैं ना, स्टार्टिंग में ही एक ही वर्ड को हर सेंटेंस के स्टार्टिंग में जब हम यूज करते हैं फोकस करने के लिए, तो उसे हम एनाफोरा कहते हैं। यानी repeated use of a word at the start of two consecutive lines, and दो कंसेक्यूटिव लाइन में जब एक ही वर्ड को रिपीट कर दें, and a little and a little, जैसे कि आपने देखा यहाँ पर हमारी पोएम के अंदर हो रहा है, तो ये एनाफोरा कहलाता है। ठीक है, अब बात करते हैं रिफ्रेन की। रिफ्रेन का मतलब repetition of a sentence again and again, यानी किसी भी सेंटेंस को जब हम बार बार रिपीट करते हैं तब हम उसे क्या कहते हैं, रिफ्रेन कहते हैं। पोएटिक लाइसेंस, पोएटिक लाइसेंस मैं आपको बता दूं कि, आ, पोएटिक फ्रीडम होती है, पोएट्स के पास में फ्रीडम होती है, तो वर्ड्स को क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, यानी उसको, आ, ट्विस्ट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर रियली का क्या कर दिया, रिलियो कर दिया है। ठीक है, तो इस तरह के वर्ड्स के साथ में छेड़खानी होती है ना, वो पोएटिक लाइसेंस की वजह से ही होती है। ट्रूलियो ट्रू के लिए है, ट्रूली के लिए for real true. The spelling have been change to create a musical effect, यानी म्यूजिकल इफेक्ट देने के लिए ये स्पेलिंग्स को क्या कर दिया है, चेंज कर दिया है। क्लियर हो गई बात? चलो खैर, अब चलते हैं हम नेक्स्ट स्टैंजा पे। <clears throat> Now the name of the little black kitten was Ink. क्या नाम था? ध्यान रखना आप यहाँ पे, ब्लैक किटन का नाम क्या है? इंक है। And the little grey mouse she called him Blink, वो उसे क्या कहती थी? ब्लिंक कहती थी। And the little yellow dog was sharp as mustard, यानी इनके अलग अलग नाम रखे हुए हैं। जैसे कि कई बार हम लोग जो डॉग का नाम टॉमी रख लेते हैं, कैट का नाम चिंकी रख लेते हैं या किटी रख लेते हैं, तो इस तरीके से इसने भी रखे हुए। But the dragon was a coward, यानी ड्रैगन जो है कावर्ड था। And she called him Custard, और वो उसे क्या कहती थी? कस्टर्ड कहती थी। क्लियर? तो देखिए यहाँ पर देखिए आप देख सकते हैं वर्ड मीनिंग में थोड़ा थोड़ा मस्टर्ड यानी येलो कलर, फ्लावर यानी सरसों के कल, आ, फूल के जैसा कलर, कावर्ड यानी वीकलिंग यानी कमजोर सा, राइट। <clears throat> चलो इन्हीं की एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। The poet explains the name of all the animals that are tamed by Belinda, यानी पोएट जो सारे के सारे एनिमल्स के नाम बताता है जो पाले गए हैं किसके द्वारा? बेलिंडा के द्वारा। अब दिखाई दे रहा है ना सबको, या और छोटा करें इसको? अब दिख रहा होगा, अरे ज्यादा छोटा हो गया। हम्म, yes now it's fine. See are tamed by Belinda, जो क्या नाम है बेलिंडा के द्वारा पाले गए हैं। He says that the name of black kitten is Ink, यानी ब्लैक किटन का नाम क्या है? इंक है, ध्यान रखना इनका। The name of grey mouse is Blink, क्या नाम है? ग्रे माउस का नाम ब्लिंक है, ये लिखे हुए हैं आपके। The little yellow dog had yellow colour and so she calls him Mustard, इसीलिए वो उसे क्या कहती है? मस्टर्ड कहती है। And the dragon that was a coward means was a weakling was called Custard, यानी वो जो कमजोर सा था, डरपोक था, इसीलिए वो उसे क्या कहती है? कस्टर्ड कहती है। क्लियर हो गया नाम? चलो अब इसकी लिटरेरी डिवाइस देखते हैं। रैम स्कीम की बात करें तो ए ए बी बी है, इंक ब्लिंक मस्टर्ड कस्टर्ड, बड़ी फैंटास्टिक रैम स्कीम है पोएम के अंदर। सिमिली आया dog compared to mustard and the little yellow dog was sharp as mustard, यानी मैं आपको एक नंबर आज पक्का करा देता हूँ, एक नंबर आपका पक्का आ जाएगा सौ परसेंट। देखिए लिटरेरी डिवाइस की अगर बात करते हैं तो खास करके सिमिली की, देखिए सिमिली की अगर आप बात करते हैं तो सिमिली में जहां भी किसी दो ऑब्जेक्ट की, जो दोनों ऑब्जेक्ट जो है एक दूसरे से कैसे हो, डिफरेंट हो, तो ऐसे ऑब्जेक्ट को जब हम कंपेयर करते हैं और कंपैरिजन के जो वर्ड्स होते हैं ना, एज और लाइक, क्या चीज, एज और लाइक, दोनों में से कोई एक आ जाए तब हम जो है मान लेते हैं पक्का कि सिमिली होगा। In Hindi we call it उपमा अलंकार। हिंदी में क्या कहते हैं हम इसको? उपमा अलंकार कहते हैं। ठीक है, जैसे कि यहां पर आपके सामने किया है, अ, येलो एज mustard. किसकी तरह येलो था? मस्टर्ड के फूल की तरह येलो था। या फिर ये कहें कि <clears throat> Bhagat Singh was, Bhagat Singh, uh, Bhagat Singh fought in the battle field like a lion. किसकी तरह? लायन की तरह। तो भगत सिंह का कंपैरिजन हमने किससे कर दिया? लायन से कर दिया। तो इसे ही कहेंगे हम सिमिली। क्या कहेंगे? सिमिली कहेंगे, क्योंकि दो डिफरेंट ऑब्जेक्ट, एक तो भगत सिंह इंसान हो गया, दूसरा जो है आपका लायन हो गया। तो लायन से हमने भगत सिंह को कंपैरिजन किया, दोनों में समानता क्या? दोनों डेयरिंग थे, साहसी थे, ठीक है। दोनों जो बंदे हिम्मत वाले हैं, शेर भी उधर हिम्मत वाला होता है, भगत सिंह भी हिम्मत वाला है यहाँ पे। तो हम कह सकते हैं कि जब इस तरीके से दो ऑब्जेक्ट को हम कंपेयर करते हैं with at least one similarity, जिसमें कम से कम एक सिमिलरिटी हो, तो हम उसमें पक्का श्योर हो जाते हैं कि सिमिली है। क्या है? सिमिली है अलंकार, ठीक है। चलो, alliteration coward and she called him custard, C sound आ रहा है बार बार। नेक्स्ट एनाफोरा वही repeated use of word at the start of two consecutive lines and the little grey and and आ रहा है। Repetition use of word little, बार बार जो है लिटिल वर्ड को क्या किया जा रहा है, यूज किया जा रहा है, तो वो रेपिटेशन हो गया। अच्छा, एलिट्रेशन में और रेपिटेशन में अंतर होता है, ध्यान रखना। Alliteration means repetition of initial consonant sound in the beginning of a word, यानी इन द नेबरिंग वर्ड्स, ये कह सकते हैं। Repetition of consonant sound in the neighbouring words, और वो भी रेपिटेशन भी कैसा, initial, initial repetition of the consonant sound in the neighbouring word is called alliteration. Clear, जिसे हम हिंदी में अनुप्रास अलंकार कहते हैं। क्या कहते हैं? अनुप्रास अलंकार कहते हैं। अगर आप बात करते हैं क्या नाम है रेपिटेशन की, तो रेपिटेशन में कंप्लीट वर्ड रिपीट होता है, पूरा का पूरा वर्ड आपका रिपीट होता है, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। क्लियर हो गई बात? ठीक, चलो अब आगे चलते हैं। ये आप ड्रैगन की इमेज देख सकते हैं, ड्रैगन है जिसको कस्टर्ड नाम दिया गया है। Custard the dragon had big sharp teeth and spikes on top of him and scales underneath, यानी कस्टर्ड the dragon के जो टीथ हैं बड़े शार्प हैं। कैसे हैं? बड़े ही शार्प हैं। And spikes on the top of him, और उसके ऊपर जो है क्या है, स्पाइक्स बने हुए हैं। एंड स्केल्स अंडरनीथ, और नीचे क्या है, स्केल्स हैं, ये आप देख सकते हैं। Mouth like a fireplace, फिर से बताइए कौन सी लिटरेरी डिवाइस है? Mouth like a fireplace, यानी कस्टर्ड के मुंह को किससे कंपेयर कर दिया? फायर प्लेस, यानी कि भट्टी से, अंगीठी से कंपेयर कर दिया। और वर्ड कौन सा आ गया? लाइक आ गया। जब लाइक आ जाता है और एज आ जाता है तो ऑब्वियसली क्या होता है? सिमिली होता है। क्या होता है? सिमिली। तो यहां भी क्या है? सिमिली है। Chimney for a nose, nose कैसी है उसकी? चिमनी है। इसमें मेटाफर है, क्या है यहाँ पर्टिकुलर इतने में मेटाफर है और यहाँ पर सिमिली है। And realio trulio daggers on his टोच, यानी उसकी टोच कैसी है? डैगर के जैसी। ये देखो टोच देख सकते हैं, हैं भाई साहब की कितनी शार्प है, डैगर की तरह है। डैगर जानते हैं आप, खड़ग होता है, यानी कृपाण जिसे कहते हैं, कटार जिसे कहते हैं, वो डैगर होता है।
तो देखिए स्पाइक्स होता है थिन पॉइंटेड सरफेस, यानी छोटे छोटे कांटे कांटे जैसे होते हैं ना, उसे हम स्पाइक्स कहते हैं। और scales thin thin bony plates protecting the skin of fish and reptiles. Underneath and situated directly below, नीचे जो चीजें होती है ना उन्हें अंडरनीथ कहते हैं। Fireplace an outdoor structure of brick, यानी कि अंगीठी, सीधी सी बात है हिंदी में। डैगर शार्प नाइफ यानी कि कटार। ठीक, चलो आगे देखते हैं। The poet describes the dragon that it had big sharp teeth and spikes on top. This means that its skin was pointed on the top. कि इसकी स्किन जो है कैसी थी, ऊपर से पॉइंटेड थी। On the lower part it had scales. Lower part में क्या थे, स्केल्स थे, uh, which were bony plates to protect the skin, यानी उसकी स्किन को बचाने के लिए, सेफ्टी रखने के लिए बनाए हुए थे। His mouth has been compared to a fireplace because it is assumed that dragons can release fire from the mouth. ऐसा माना जाता है कि ड्रैगन के मुंह से क्या निकलती है, आग निकलती है, इसीलिए उसके मुंह को जो पोएट ने किससे कंपेयर कर दिया है, फायर प्लेस से कंपेयर कर दिया गया है। And his nose compare to a chimney which is used to pass out smoke, जो धुएं को बाहर निकालती है ना, उस ऑब्जेक्ट से कंपेयर कर दिया गया है। His feet are like a sharp knife that is a dagger, यानी उसके फीट जो है ऐसे शार्प हैं जैसे कि डैगर हो। तो देखिए यहाँ पर M scheme A A B B है, टीथ अंडरनीथ और नोज टोच। सिमिली है dragon's mouth is compared with fireplace, mouth like a fireplace बता ही दिया था आपको। Refrain repetition of a sentence again बताया ही ना, पहले बताया था मेटाफर है चिमनी फॉर अ नोज, ये भी मैंने आपको बताया ही था अभी अभी थोड़ी देर पहले ही कि मेटाफर है इस लाइन में, the nose is like a chimney. अगर ये ऐसा होता कि the nose is like a chimney तो फिर क्या हो जाता, सिमिली हो जाता, लेकिन कह रहा है चिमनी फॉर अ नोज तो फिर क्या है, मेटाफर है। क्लियर। अच्छा stanza, Belinda was as brave as a barrel full of bears and Ink and Blink chased lions down the stairs. Mustard was as brave as a tiger in a rage, but Custard cried for a nice safe cage. तो यहाँ भी आप देख सकते हैं <clears throat> कि जो आपकी राइमिंग स्कीम है वो क्या है। देखिए A B B B A, ये तो ए हो गई आपकी, क्या हो गई है, ए हो गई, और ये क्या है, बी है, स्टेयर्स, सॉरी सॉरी ये ए ए है, मैं गलत कह गया, ये इसका साउंड है ना बिल्कुल वैसा ही आएगा, बेयर्स एंड स्टेयर्स, तो ये ए ए और फिर ये बी और ये बी, तो इसमें तो कोई प्रॉब्लम है ही नहीं। बैरल का मतलब होता है कि ड्रम, यानी ड्रम के जितनी बहादुर थी। अब यहाँ भी देखते हैं Belinda was as brave as barrel full of bears, यानी जो बैरल जो बियर से भरा हुआ है ना उसके जितनी बहादुर थी। अब यहाँ भी आप लिटरेरी डिवाइस बता सकते हैं बिना देखे हुए, कौन सी होगी, सिमिली, क्योंकि क्या आ गया, एज आ गया, और जब एज आ जाता है तो ऑब्वियसली क्या होती है, <clears throat> simile होता है। चेज्ड यानी हंट और फॉलो करना, रेज यानी एंगर।
देखिए, Uh, so now the poet explains the inner strength or the bravery of various characters of the poem. He says that Belinda was as brave as a group of bears and Ink and Blink were so brave that they could not, they could hunt lions. वो इतने बहादुर थे को पीछा कर सकते थे किसका? लायंस का पीछा कर सकते थे। कुछ ज्यादा नहीं हो रहा, यानी कि हाइपरबली है। क्या है? हाइपरबली है। Hyperbole is a literary device which exaggerate the thing, exaggerate an idea. जो किसी भी आइडिया को या किसी भी चीज को बहुत ज्यादा बढ़ा चढ़ा करके बताती है ना, उसे हम हाइपरबली कहते हैं। इन हिंदी we call it अतिशयोक्ति अलंकार। क्या कहते हैं? अतिशयोक्ति अलंकार। The dog was very brave, just like an angry tiger, यानी एंग्री टाइगर के जितना था। But to contrast of all them was the Custard, लेकिन इनके जस्ट उल्टा क्या था? कस्टर्ड था। Custard the dragon was not brave, he was so afraid of everything that he always demanded a safe cage. वो जो है बड़ा कमजोर सा था, इसीलिए वो हमेशा जो है एक सेफ से केज की डिमांड करता रहता था। लिटरेरी डिवाइस मैं ऑलमोस्ट बता ही चुका हूँ, फिर भी आप एक नजर डाल लेना। Similarly, Belinda's bravery is compared to that of a barrel full of bears. Mustard's bravery is compared to that of an angry tiger. As आया हुआ था ना, बताया था आपको मैंने। Assonance use of vowel sound. A Belinda was as brave as, A A आ रहा है ना बार बार, ये ए, ये ए और ये ए, तो इसे कहते हैं एसोनेंस। यानी कि कौन, एक तो होता है आपका एलिट्रेशन। एलिट्रेशन के दो पार्ट हैं, हालाँकि टेंथ क्लास में ये सब इंपॉर्टेंट नहीं है, बट फिर भी अगर यहाँ पर बताया जा रहा है, मुझे याद आ ही रहा है तो बता ही देता हूँ। एलिट्रेशन को फर्दर क्या करते हैं कि दो टाइप्स में डिवाइड कर देते हैं। तो वो दो टाइप्स कौन कौन से होते हैं, देखिए मैं आपको बताता हूँ। पहला आता है कॉन्सोनेंस और दूसरा आता है आपका एसोनेंस। क्लियर हो गई बात? तो कॉन्सोनेंस तो ऑब्वियसली सी बात है, repetition of initial consonant sound के लिए होता है। जहां कॉन्सोनेंट साउंड रिपीट हो रहा है वहां पर क्या है, कॉन्सोनेंस है, ठीक है। और जहां पर आपका क्या नाम है, वोवल साउंड रिपीट हो रहा है वो क्या है, एसोनेंस है। दोनों में फर्क ये है, देखिए कि अच्छा एलिट्रेशन में क्या होता है कि इनिशियल होता है, स्टार्टिंग वाला। For example sea shell sea shell at the sea shore, तो एस साउंड रिपीट हो रहा था। अगर बात करते हैं कि बीच में अगर कॉन्सोनेंट साउंड रिपीट हो जाए चार पांच लेटर्स में एक ही सेंटेंस में, तो वहां कॉन्सोनेंस होता है। ये बहुत ही बारीक बता रहा हूं मैं चीजों को। और एसोनेंस की बात करते हैं तो एसोनेंस हमेशा जो है वर्ड्स के मिडिल में जो लेटर्स आए हुए होते हैं ना, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं ए, ये आप देख सकते हैं ए, ये ए और ये ए और ये ए, इस तरीके से बीच में भी हो सकता है, स्टार्टिंग में भी हो सकता है, लेकिन कैसा होगा, वोवल साउंड होगा। कैसा होगा, वोवल साउंड होगा। तो जहां भी वोवल साउंड आ जाए तो वो आपका एसोनेंस है, और जहां कॉन्सोनेंट साउंड आ जाए तो वो आपका क्या है, कॉन्सोनेंस है। और आपको पढ़ना तो है सिर्फ एलिट्रेशन आपको, ठीक है, ये आपकी बेहतर नॉलेज के लिए मैंने बता दिया है। फाइन, चलिए आगे चलते हैं। <clears throat> ये वाला स्टैंजा देखते हैं। चलो ये तो हो ही गया ना, एक्सप्लेनेशन भी ऑलमोस्ट हो ही गई थी। नहीं ये छूट गया एक स्टैंजा लगता है। हाँ ये रहा देखिए, बेलिंडा टिकल्ड हिम, बेलिंडा जो बार बार उसे क्या करती, गुदगुदी करती रहती थी। शी टिकल्ड हिम अनमर्सीफुल, बहुत अनमर्सीफुली वो उसको गुदगुदी करती रहती थी। किसके? ड्रैगन के। Ink Blink and Mustard they rudely called him Percival, वो उसे क्या कहते थे? रूडली पर्सिवल कहते थे। They all start, they all sat laughing in the little red wagon, वो जो रेड वैगन में बैठ जाते थे हंसते हुए, at the really truly cowardly dragon. तो देखिए स्ट्रोक यानी here means क्या है यहाँ पर, टू टीच, चिढ़ाना किसी को, छेड़ना। अनमर्सीफुल यानी क्रूअल, और पर्सिवल का मतलब a knight in King Arthur's court, यानी एक योद्धा है, यानी कि वो उसको ऊपर सटायर सी करते थे एक तरीके से। Belinda used to stroke the dragon in a very cruel way, जो क्या करती थी, ड्रैगन को बड़े ही क्रूअल तरीके से जो है चिढ़ाया करती थी। Ink Blink and Mustard made fun of him by comparing him to a knight named Percival, यानी वो उसको कंपेयर करते थे किससे, एक नाइट था जिसका नाम था पर्सिवल, किंग आर्थर की उसमें, ठीक है। तो अब पर्सिवल कह कह के वो उसको क्या करते थे, उसका मजाक उड़ाते थे। Who was thought to be brave but ran away due to lack of courage, वो बहादुर तो था लेकिन जो है करेज की कमी होने की वजह से वो भाग गया था। कौन भाग गया था? पर्सिवल भाग गया था। तो ऐसे ही यहाँ पर ये लोग सोचते हैं कि ये भी पर्सिवल की तरह कायर है, इसीलिए इस-, इन्होंने इसे पर्सिवल नाम दे दिया है। यानी ये सब कब करते थे, जब वो एक लिटिल रेड कलर की वैगन में बैठ करके जाया करते थे घूमने के लिए, तब किया करते थे। अभी मैंने आपको दिखाई थी, देखो फिर देख लो, एक आई थी, ये रही, ये वैगन, इस तरह की कोई वैगन रही होगी, गाड़ी रही होगी उनकी। Rhyme scheme A A B B है, अनमर्सीफुल पर्सिवल वैगन ड्रैगन, यानी रिफ्रेन की बात करें तो repetition of sentence again and again and really truly bar bar repeat हो रहा है, repetition use of word tickled him, allusion reference to an any, हाँ ये बात अल्यूजन समझ लीजिए, हालाँकि आएगा नहीं, ये भी जो है डीप है, बहुत ज़्यादा डीप है। यानी कि जब हम किसी एक पोएम के अंदर, किसी स्टोरी के अंदर कोई दूसरी कहानी का थोड़ा इनडायरेक्ट रेफरेंस ले लेते हैं तो उसे कहते हैं अल्यूजन। जैसे कि यहाँ पर किंग आर्थर की बात कही गई, सॉरी पर्सिवल की बात करी गई थी ना, जो पर्सिवल किसमें था, किंग आर्थर में था। तो यहाँ पर जो है पर्सिवल कह दिया गया है ड्रैगन को, तो यहाँ पर ये क्या है, अल्यूजन है। पर्सोनिफिकेशन देख लो, Ink Blink and Mustard they rudely called him Percival, वो उसे क्या कहते थे, पर्सिवल कहते थे। यानी कि पर्सिवल कौन था, इंसान था। चलो इस लिटरेरी डिवाइस को ही समझते हैं कि होता क्या है आखिर। आखिर जो है पर्सोनिफिकेशन होता क्या है? यानी when lifeless objects are treated as human being it is called personification. In Hindi we call it मानवीकरण। हिंदी में हम इसे क्या कहते हैं? मानवीकरण कहते हैं। क्या कहते हैं? मानवीकरण कहते हैं। क्लियर हो गई बात? आपने पढ़ाई होगा जब जानवरों को या नॉन लिविंग थिंग्स को इंसान की तरह ट्रीट करा दिया जाता है तो उसे क्या कहते हैं? उसे पर्सोनिफिकेशन कहते हैं। जैसा कि यहाँ पर पर्सिवल बता दिया गया किसको? ड्रैगन को, जो कि ह्यूमन बीइंग है ही नहीं। चलिए, Belinda giggled till she shook the house. Giggled का मतलब जोर जोर से हंसना। And Blink said wheek which is goggling for a mouse. Ink and Mustard rudely asked his age when Custard cried for a nice and safe cage. तो देखिए आगे चलते हैं। गिगल्ड का मतलब टू लाफ लाउडली, वीक यानी here it is the sound made by the mouse, sound है इसका माउस का। The poet says that Belinda used to laugh so loudly that her voice echoed in the house. बहुत तेजी से हंसती थी और उसका जो हंसने का जो साउंड था वो जो इको करता था घर के अंदर। Blink the mouse used to laugh and make a sound of wheek, यानी माउस जो वीक साउंड निकालता था, ये साउंड है माउस का। On the other hand Ink and Mustard would tease him by asking the dragon his age, यानी इंक एंड ब्लिंक जो है ड्रैगन की बार बार एज पूछ करके उसे चिढ़ाते रहते थे। Whenever he used to demand for a nice safe cage, जब जब वो डिमांड करता था किसकी, नाइस, नाइस और सेफ से केज की। खैर ए ए बी बी ये वही हाउस माउस रेज केज। तो राइमिंग स्कीम तो I think आपकी पक्की हो ही गई होगी, फिर से देख लीजिए यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ। देखिए हाउस माउस एज केज, तो ए ए बी बी है, ये आपकी क्या है, ए है, और ये आपकी ए है, और ये आपकी बी, और ये आपकी बी। यानी कि जब सेम साउंड, यानी the sameness of sound at the end of the poetic line is called rhyming scheme. और जब सेम का सेम साउंड जो है नीचे वाली लाइन में भी आया तो उसको भी वही कोड दिया जाता है। जैसे यहाँ पर बी दिया हमने तो इसको भी हमने बी दे दिया क्योंकि इसका भी साउंड वैसा ही आ रहा था। क्लियर? चलिए, Onomatopoeia uses of sound words to create a dream, uh, dramatic effect, giggled weak, यानी कि मैं आपको बता दूं कि जब एनिमल या किसी और जानवर के साउंड को हम रिपीट करते हैं, जैसे मक्खी के साउंड को करें या फ्लाई के, सॉरी हनी बी के साउंड को करें, मधुमक्खी या मक्खी के साउंड को या स्नेक के साउंड को या किसी बर्ड के साउंड को जो हम डाल दें किसी पोएम के अंदर, it is called onomatopoeia. क्या कहते हैं हम इसे? ओनोमेटोपोइया। तो यहाँ पर डब्ल्यू डब्ल्यू सी के है ना ये वाला, ये ओनोमेटोपोइया का एग्जाम्पल है। किसका एग्जाम्पल है? ओनोमेटोपोइया का एग्जाम्पल है।
चलिए, suddenly suddenly they heard they heard a nasty sound. अचानक से उन्होंने क्या सुना? एक नेस्टी गंदा सा भयानक सी आवाज सुनी। And Mustard growled and they all looked around. उन्होंने जो मस्टर्ड क्या करने लगा, मस्टर्ड कौन है? डॉग है, वो गुर्राने लगा। And they all looked around, और वो चारों तरफ देखने लगे। म्याऊं cried Ink and oo cried Belinda, यानी म्याऊं कौन किया? इंक किया। And oo cried Belinda for there was a pirate climbing in the window, क्योंकि एक पायरेट जो है चढ़ रहा था खिड़की में। यहाँ पर विंडा का मतलब है विंडो, क्या मतलब है? विंडो। क्लियर हो गई बात? यहाँ भी देख सकते हैं, it is use for window. और pirate a person who robs ship in the sea, यानी कि समुद्री डाकू। कौन होता है पायरेट? समुद्री डाकू। कहाँ गया? ये रहा, समुद्री डाकू होता है या समुद्री लुटेरा कह लो आप, जो समुद्र में लूट लेते हैं उसे कहते हैं समुद्री लुटेरा, राइट। चलिए, so while all the all of them were making fun of dragon, they heard a sound of someone entering the house. When they looked towards the window, they saw a pirate. उन्होंने क्या देखा? एक पायरेट को देखा क्लाइंबिंग अप the wall, दीवार पर चढ़ रहा था, विंडो पर चढ़ रहा था। Dog barked at him and the kitten meowed to him. Dog जो उसकी तरफ भौंका और किटन ने जो म्याऊं किया उसकी तरफ। Belinda cried ooh because all of them were scared of the pirate, क्योंकि सब के सब जो है उस पायरेट से क्या हो रखे थे? डरे हुए थे। राइमिंग स्कीम वही ए ए बी बी है, ठीक है। कॉन्सोनेंस फिर से आगे मैंने अभी बताया ही था आपको, consonance, use of consonant sound as suddenly suddenly they heard a nasty sound. Onomatopoeia, usage of sound words to create a dramatic effect, वही mustard growled and meowed by the mouse, ठीक है। Cried Ink, poetic licence, window, window कर दिया है किसका? विंडो का। ये देखो आप देख सकते हैं कौन है ये, पायरेट भाई साहब हैं। <laughs> ये भी जबरदस्त बना है। चलो देखिए, pistol in his left hand, pistol in his right and he held in his teeth cutlass bright, यानी पिस्टल उसके राइट हैंड में, पिस्टल उसके लेफ्ट हैंड में, कुछ ज्यादा नहीं हो रहा भाई साहब जो दोनों हाथों पिस्टल लेके आए हैं साउथ इंडियन मूवी के तरह। तो देखिए, and he held in his teeth cutlass bright, यानी उसके तलवार जैसे, और दांतों में क्या लगी हुई थी? तलवार सी लगी हुई थी। Beard was black, one leg was wood, और दाढ़ी काली काली थी और एक टांग किसकी थी? लकड़ी की बनी हुई थी। It was clear that the pirate meant no good, और ये साफ साफ दिख रहा था कि पायरेट के इरादे नेक नहीं थे, राइट। तो देखिए ये एक्सप्लेनेशन आप पढ़ लेना, सिंपल है, कोई दिक्कत नहीं है। लिटरेरी डिवाइस देख लेते हैं। राइम स्कीम वही A B B, right bright wood good, alliteration आया हुआ है, beard was black, B sound आ रहा है।
इमेजरी है, an image is created about the appearance of the pirate, यानी बात बताया ना कि pistol in his right hand, pistol in his left hand, तो इमेज सी बन रही है हमारे दिमाग में। जब भी किसी वर्ड को पढ़ करके उस वर्ड, उस ऑब्जेक्ट की इमेज हमारे माइंड में बन जाती है, उसे हम इमेजरी कहते हैं। क्या कहते हैं? इमेजरी कहते हैं, right. Belinda paled and she cried. Belinda जो है क्या हो गई, पीली पड़ गई थी और वो डर के मारे चिल्लाई बचाओ बचाओ। But Mustard fled with a terrified yelp, लेकिन मस्टर्ड जो है डर के मारे भाग गया था। And Ink trickle down to the bottom of the household, यानी इंक जो भाई साहब जो है म्यू म्यू कर रहे थे ना तब से, अब वो जो है अपने बिल में छुप गए। चूहा तो है ही। And little mouse Blink, sorry ये तो इंक है, trickle down to the bottom of the household, यानी घर के बेसमेंट में चला गया। And little mouse Blink strategically mouse hold, वो अपने बिल में चला गया। देखिए ये एक्सप्लेनेशन है, देख लेना आप। लिटरेरी डिवाइस वही है, A A B B, rhyming scheme हो गई आपकी, ठीक है। ये आपकी help help, household mouse hold, transferred epithet है, ये आपके नहीं पूछा जाएगा, ये एडजेक्टिव का ट्रांसफर हो जाता है, उसे हम जैसे टेरिफाइड हेल्प, ठीक है, ये ट्रांसफर्ड एपिथेट है। ये टेरिफाइड जो है इधर नहीं आना था, टेरिफाइड कौन थे, वो लोग टेरिफाइड थे, हेल्प टेरिफाइड नहीं होती, तो इसीलिए ट्रांसफर्ड एपिथेट है। Poetic licence use of the word mouse hold to rhyme with the household, यानी माउस होल्ड कुछ होता ही नहीं है पर बना दिया गया है। बट अप जम्प्ड कस्टर्ड, अब देखना जो लोग बोलते हैं ना कि जो गरजते हैं वो बरसते नहीं है, वो बातें सही हो जाएंगी। इतनी देर से सारे के सारे गरज रहे थे, लेकिन मौका आने पर सबके सब डर के मारे भाग गए, लेकिन यहाँ ये भाई साहब अपनी बहादुरी दिखाएंगे। But up jumped Custard snorting like an engine, an engine की तरह जो है गुर्राता हुआ, clenched his tail like iron in a dungeon, यानी कि अपनी पूंछ को ऐसे खड़खड़ाता चला आ रहा जैसे कि लोहे की रॉड जो है टकराती है किसी चीज से। With clatter and clank and jangling squirm he went at the pirate like a robin at a worm, जैसे कोई पक्षी किसी कीड़े को झपट्टा मारता है, ठीक वैसे ही पायरेट पर झपट्टा मारा किसने, ड्रैगन ने। देखिए snorting and like a sudden explosive sound through one's nose, यानी खर्राटे की आवाज, गुर्राटे की आवाज निकालना। क्लैश्ड यानी for dungeon and underground prison होती है जो बेसमेंट में होती है ना, तहखाना, उसे clatter clang sound of hard object, इसमें भी आपकी वो onomatopoeia, jangling squirm sound of hard object falling on each other, robin यानी एक बर्ड होता है। एक्सप्लेनेशन आप पढ़ लेना, ठीक है। और ये है आपकी राइमिंग स्कीम, देखिए वही ए ए बी बी है, engine dungeon squirm worm, simile है, sound of dragon is compared with sound of engine, snorting like, like आ गया आपका, and like a compare to robin like a bird, ये दूसरे में भी है, his tail like irons ये भी है। In a dungeon dragon's attack on pirate is compared to robin bird like a Robin at worm, जैसे कोई रॉबिन पक्षी जो है किसी कीड़े पर अटैक करता है। ओनोमेटोपोइया आगे मैंने बताया ही था आपको कि इसमें onomatopoeia uses of sound words to create a dramatic effect. इसमें दे अटैक्ड बाय द, अब इमेजरी आ गई, अटैक कर दिया था। स्टेंजा 11 देखिए, the pirate gaped at Belinda's dragon, जैसे ही पायरेट जो है बेलिंडा के ड्रैगन की तरफ आया, एंड गल्प्ड सम ग्रॉग, और उसने क्या पी, थोड़ी शराब पी ली। ग्रॉग का मतलब है ड्रिंक, यानी शराब P Lee. From his pocket flagon, अपने पॉकेट में जो पौआ <laughs> पौआ कह लो या कंटेनर कह लो, जैसे कि आपने कैन देखी हो ना, कैन, कैन के सेंस में यूज किया गया है ये, यानी कि अपनी कैन में उसने थोड़ी सी बियर पी ली थी। He fire two bullets but they didn't hit, लेकिन लगी नहीं किसी के। And Custard gobbled him every bit, और कस्टर्ड इतना बहादुर निकला कि वो थोड़ा थोड़ा करके पूरे के पूरे पायरेट को क्या कर गया, चबा डाला उसने उसको। किसको, पायरेट को। तो ये वर्ड मीनिंग देख लो। अब देखिए Belinda embraced embraced him, embraced का मतलब गले लगाना। बेलिंडा ने क्या किया, कस्टर्ड को गले लगा लिया क्योंकि उसी ने बचाया था सबको। मस्टर्ड लिक्ड हिम, मस्टर्ड ने उसे चाटना शुरू कर दिया। No one mourned for his pirate victim, किसी को भी जो है अपने पायरेट की डेथ का कोई भी खेद नहीं हुआ, यानी पायरेट मर गया इस बात का किसी को दुख नहीं हुआ। Ink and Blink in glee did gyrate, Ink and Blink जो है खुश होकर के जो उसके चारों तरफ घूमने लगे। जायरेट का मतलब होता है खुशी से चक्कर काटना। Around the dragon that ate the pirate, यानी ड्रैगन के चारों तरफ जिसने पायरेट को क्या कर लिया था, खा लिया था। But presently up spoke little dog, अभी फिर देखो फिर से एक ही मारने लग गए। Up spoke the dog, little dog, यानी अब जो लिटिल डॉग मस्टर्ड आ गया। I would have been twice as brave if I hadn't been flustered, अगर मैं फ्लस्टर नहीं हुआ होता ना तो मैं इससे भी दोगुना बहादुर होता। And up spoke Int and up spoke Blink, Ink और ब्लिंक भी बोलने लग गए। We would have been three times as brave we think. And Custard said I quite agree, ठीक है भाई साहब मैं सहमत हूँ, तुम ही बहादुर हो, मैं तो कमजोर सा कायर सा प्राणी हूँ। That everybody is braver than me, वो कहता है कि सभी मेरे से तो क्या है, बहादुर हैं। अब देखिए, Belinda still lives in her little white house with her little black kitten and her little grey mouse and her little yellow dog and her little red wagon and her really truly little pet dragon. Belinda is as brave as a barrel full of bears and Ink and Blink chase lions down the stairs. Mustard is as brave as tiger in a rage but Custard keeps crying for a nice safe cage. वही है, ठीक है, वही बातें रिपीट हो रही, पहले वाला स्टेंजा है। सो आई होप कि आपको समझ आ गया होगा। ये सक्सेस डॉट सी डी एस की आप भी यहाँ से पढ़ सकते हैं, ठीक है बेटा। So thank you and have a nice day.